मन तो करता है इन चोरों को एक बड़ी सी लाठी लेकर, बड़ी सी जो लाठी आपने देखा होगा पुलिस वालों के हाथ में होती है, किसी बाबा के हाथ में होती है, तो वो लाठी लेकर इनके भगा भगा के इनको मारने का मन करता है कि दोबारा ये इस तरह की हरकतें ना करें। बताओ, गाड़ियाँ रातों रात चोरी कर लेते हैं, बाइकें चोरी कर लेते हैं, मकान में से चोरी हो जाती है। नमस्कार दोस्तों, ये चोर आजकल बहुत ज़्यादा शातिर हो गए हैं। रातों रात गाड़ियाँ, बाइकें, घर में से चोरी, बहुत सारे आजकल crime आप देख रहे हैं बढ़ रहे हैं। तो अभी दिल्ली का एक मामला सामने आया है जिसमें Saurabh Vihar, ये n Block Badarpur क्षेत्र में jaitpur थाना लगता है, वहाँ n Block Saurabh Vihar से ये गाड़ी गायब हुई है, गाड़ी चोरी हुई है, जिसका नंबर है D L seven C U तीस पैंसठ, D L seven C U three zero six five. ये संडे यानी कि 29 January 2023 की रात को चोरी हुई है। इस गाड़ी का नंबर, आरसी वगैरह सब वीडियो में है। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इंसानियत के नाते, एक भारतीय होने के नाते इस वीडियो को शेयर करें। आपका दो सेकंड का समय लगता है इसको शेयर करने में। प्लीज़ आप इंसानियत के नाते इसको शेयर ज़रूर करें ताकि जो चोर हैं उन तक पहुंचा जाए और ये गाड़ी मिल सके। ये पुलिस वाले भी जल्द से जल्द एक्शन लें, क्योंकि उस जगह पे बताया गया है कि कैमरे भी लगे हुए थे आसपास में, वहाँ स्ट्रीट लाइट्स के साथ में काफ़ी सारे कैमरे लगे हुए थे। मतलब जैसे आप देखते हैं सोसाइटी में अलग-अलग जगहों पे कैमरे लगे होते हैं, वैसे ही इस कॉलोनी में n Block Saurabh Vihar में या पूरे Saurabh Vihar में उस क्षेत्र में, Badarpur क्षेत्र में काफ़ी जगहों पे कैमरे भी लगे हुए हैं जो माननीय मुख्यमंत्री shri aravind kejriwal जी ने लगवाए थे। और ये मतलब बहुत ही अच्छा कहो कि उनका कार्यकाल रहा है, बहुत अच्छा काम किया उन्होंने। लेकिन पुलिस वाले अब तक इसका कोई खोजबीन नहीं कर पाए हैं, गाड़ी का कोई अता पता नहीं है। थेफ्ट कंप्लेन भी रजिस्टर हो चुकी है, बट अभी इस पे कोई एक्शन नहीं लिया गया है। दोस्तों, आप भी एक मध्यम वर्ग से या किसी भी दर्जे के इंसान हैं, लेकिन इंसान तो है ना, कम से कम एक भारतीय होने के नाते आपका शायद कुछ सेकंड लगेगा इसमें, दस सेकंड से भी कम का समय लगता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन चोरों तक पहुंचा जाए और ये गाड़ी जल्द से जल्द गाड़ी मालिक को मिल सके। धन्यवाद।